नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको किडनी को स्वस्थ बनाए रखने के लिए कुछ बहुत ही बेहतरीन जड़ी बूटियों के बारे में बताने वाली हूँ। आयुर्वेद में स्वास्थ्य से जुड़ी विभिन्न मुद्दों के लिए तरह तरह की जड़ी बूटियां हैं दोस्तों। ऐसे में आज मैं आपको कुछ ऐसी जड़ी बूटियों के बारे में बताने वाली हूँ जो कि किडनी को स्वस्थ बनाए रखने में बहुत ही मददगार होती हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की हमारी जानकारी। इसको जानने से पहले बस एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमारी आने वाली जानकारियों को देख सकें और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। इसके साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले तो चीज़ मैं बात करूँगी जिसकी, वो है धनिया। दोस्तों, आप खाने को गार्निश करने के लिए धनिए का इस्तेमाल तो करते ही होंगे, लेकिन क्या आप ये बात जानते हैं कि यह किडनी की समस्याओं के लिए भी एक बेहतरीन औषधि होती है। धनिया जो होता है वो गुर्दे और मूत्राशय के कार्यों को विनियमित करने में मददगार होता है। दूसरी चीज़ है दोस्तों वरुण। वरुण एक ऐसी जड़ी बूटी है जो कि पेशाब को बढ़ावा देने के लिए एक प्राकृतिक मूत्रवर्धक के रूप में काम करती है। यह गुर्दे की पथरी और गुर्दे की अन्य समस्याओं के जोखिम को भी कम करने में मददगार होती है। इसके साथ ही दोस्तों, वरुण जो होती है वो खून को साफ करने और गुर्दे के कार्यों में सुधार करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। दोस्तों, नेक्स्ट औषधि है इसमें, वो है अदरक। दोस्तों, अदरक जो होता है वो भी किडनी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। अदरक किडनी को डिटॉक्स करता है दोस्तों। इसमें मौजूद एंटी इन्फ्लामेटरी गुण जो होते हैं वो गुर्दे में दर्द और सूजन का मुकाबला करने के लिए बहुत ही मददगार होते हैं, जो कि कभी-कभी यूटीआई इन्फेक्शन या फिर संक्रमण के कारण हो जाता है। दोस्तों, इसके बाद मैं बात करने वाली हूँ हल्दी के बारे में। औषधि गुणों का भंडार जो हल्दी होती है ना, वो भी एक शक्तिशाली जड़ी बूटी है जो कि प्रभावी रूप से सामान्य गुर्दे के संक्रमण, मूत्र की समस्याओं आदि का इलाज करती है। दोस्तों, अगर आप हल्दी का रोज़ाना सेवन करेंगे ना तो यह आपके स्वास्थ्य को कई तरह से बेहतर बना सकती है, जैसे कि गुर्दे की पथरी, किडनी में सूजन, इन्फेक्शन आदि से आपको बचाव करती है। दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों, अगर मैं गोक्षुरा की बात करूं तो गोक्षुरा पेड़ की छाल जो होती है ना, वो गुर्दे के स्वास्थ्य और यूटीआई इन्फेक्शन और पेशाब में जलन सहित खराब गुर्दे के स्वास्थ्य से जुड़ी सभी समस्याओं के लिए बहुत ही उपयोगी मानी जाती है। यह गुर्दे की पथरी को ख़त्म करने के लिए ब्लड सर्कुलेशन में मददगार है दोस्तों। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी। आपको यह अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा हमको, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।